Welcome back my guys. आज आपके लिए लेकर आई हूँ पिंक eyemakeup और ये मेरा फर्स्ट वीडियो है फ्रेंड्स, कीप सपोर्टिंग। मैंने अपना फेस वॉश कर लिया है, लेंसेज अप्लाई कर लिए हैं। मॉइस्चराइजिंग के लिए मैं अपने फेस पर वैसलीन का बॉडी लोशन लगा रही हूँ। आप चाहें तो कोई भी क्रीम लगा सकते हैं, लेकिन मुझे सिर्फ यही बॉडी लोशन सूट करता है और कोई भी लगाती हूँ मेरे पिंपल, एक्ने या डार्क स्पॉट्स होने की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। तो जो क्रीम आपको सूट करती है अपने फेस पे उसे ज़रूर अप्लाई कीजिए, रूटीन में रखिए। यहाँ मैंने क्रीम अप्लाई कर ली है, दो से तीन मिनट इसे सेट होने के लिए दूँगी। और लिप बाम मैंने अपने फेस पे निविया का लगाया है, निविया का पोमीग्रेनेट लिप बाम लगा रही हूँ और पाँच मिनट का वेट करेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। बेस के लिए मैं प्राइमर लगा रही हूँ सबसे पहले और एम एन एम का मैं ये प्राइमर ले रही हूँ। एक पंप मैंने अपनी फिंगर पे ले लिया है। पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई करेंगे, वार्म कर लेंगे थोड़ा फिंगर रब करके। ठंड है तो ये थोड़ा सा गाढ़ा भी हो जाता है और जेल बेस है तो ये ऑब्वियस सी बात है गाढ़ा भी होता है। अपने फेस पे अप्लाई कर लेंगे, जहाँ आपके ओपन पोर्स हैं वहाँ पे अच्छे से इसे सेट होने के लिए पाँच मिनट छोड़ दीजिए। और पाँच मिनट बाद मैं अब अपना BB cream मी ऑन का लगा रही हूँ। मैंने अपने फेस पे डॉट डॉट मोशन में मैंने ये लगाया है और इवनिंग मेकअप है तो ये थोड़ा सा लाइट होगा। मैं कोई फाउंडेशन नहीं लगा रही हूँ, हैवी बेस तैयार नहीं कर रही हूँ। एक लाइट बेस के लिए आप BB cream ले लीजिए, चाहे तो आप सीसी क्रीम ले लीजिए, लेकिन इवनिंग में यही ठीक रहता है। फाउंडेशन थोड़ा हैवी हैवी लुक देना शुरू कर देता है। और पिंक है, बहुत सॉफ्ट सा eyemakeup करूँगी। नेक्स्ट मैंने अपने लिए ये डैम ब्यूटी ब्लेंडर ले लिया है। आप फिंगर की हेल्प से भी ब्लेंड कर सकते हैं बीबी या सीसी क्रीम को, इवनली अच्छे से स्प्रेड हो जाती है। और यहाँ मैं आपको बता रही हूँ कि एक्चुअल में मेरी स्टूडेंट भी पीछे बैठी है, मैं उसे भी समझाती जा रही हूँ साथ साथ कि आप अपने बीबी या सीसी क्रीम को लगाने के लिए जब भी ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ करें तो उसे स्वाइप या ड्रैग मत कीजिए, उसे डैप डैप मोशन में ही लगाइए। डैप डैप मोशन में ईजीली इवनली अप्रेड हो स्प्रेड हो जाता है, अदरवाइज़ ये फटा फटा सा केकी केकी सा फील देने लगता है। ब्यूटी ब्लेंडर को अच्छे से पानी में भिगोइए, वो अपने साइज़ से डबल या ट्रिपल हो जाएगा। उसे अच्छे से निचोड़ लीजिए और फिर उससे आपको टैप टैप करके अपने पूरे फेस पे, अपनी पूरी नेक पे, ईयर्स पे अप्लाई करना है। और अभी आपको अगर आपको ऐसा लग रहा है मेरा फेस बहुत ज़्यादा वाइट वाइट सा, तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं ऐसे बहुत से बी बी सी सी या फाउंडेशंस होते हैं जो आपको स्टार्टिंग में थोड़ा हैवी सा या वाइटिश सा लुक देते हैं, लेकिन वो सेट हो जाने के बाद बिल्कुल इवन हो जाते हैं। अपनी ब्राउज़ को फिल करने के लिए मैं यहाँ कैमलिन का डार्क ब्राउन आईब्रो पेंसिल ले रही हूँ। इसी की हेल्प से इसके पीछे, सॉरी इसके आगे कैप में ब्रश है, मैं उससे कोम कर रही हूँ। आप चाहें तो कोई स्पूली की हेल्प से कर सकते हैं। मैं आपसे भी वीडियो भी बनाए जा रही हूँ और अपनी स्टूडेंट को भी समझाती जा रही हूँ।
इसे अच्छे से शेप अप कर लीजिए। जो भी आपकी आईब्रो की शेप है उसे अच्छे से इन्हेंस करने के लिए हम अपना आईब्रो को फिल करते हैं। और आप देख सकते हैं वीडियो में मैं किस तरीके से अपनी आईब्रो को फिल कर रही हूँ। बहुत बहुत पसंद है मुझे ये वाली, मैं डेली बेसिस पे भी अपनी आईब्रो इसी से फिल करती हूँ। और अगर आप थोड़ा लाइट चाहते हैं तो आप कोको पाउडर जो शेड होता है उससे भी फिल कर सकते हैं। अब मैं अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ इसी ब्रश की हेल्प से। आप फिंगर की भी मदद ले सकते हैं, फिंगर से भी ब्लेंड कर सकते हैं। और अच्छे से ब्लेंड करने के बाद अब मैं यहाँ पर कंसीलर लगाऊंगी, अपनी आईज़ को अच्छे से कंसील करूँगी। पहले आप अपनी आईब्रो को अच्छे से शेप दे दीजिए। शेप देने के बाद ही हम कंसीलर लगाएंगे। जब आप अपनी शेप से बिल्कुल संतुष्ट हों तभी उसके ऊपर कंसीलर लगाएं। कंसीलर हम करेक्शन के लिए लगाते हैं। यहाँ पे मैं कवर्स क्वीन का ले रही हूँ और अपने ब्रश के ऊपर मैं थोड़ा मेकअप ले रही हूँ। डायरेक्टली इस स्टिक से अप्लाई नहीं कर रही हूँ, नहीं तो बहुत ज़्यादा अप्लाई हो जाएगा। और अपनी आईब्रो को शार्प करने के लिए कुछ इस तरीके से मैं जिस शेप में अपनी आईब्रो चाहती हूँ उसे डिफ़ाइन करने के लिए, एक हाईलाइट देने के लिए अच्छे से कंसील करूँगी। अपनी शेप में मैं ये लगा रही हूँ और इसे ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं बाद में ब्लेंड कर दूँगी। और ये मैं ऐसे ही अपनी दूसरी आई आई पे भी लगा रही हूँ, सॉरी आईब्रो पे भी लगा रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आ रहा है या कोई भी आपको चीज़ पूछनी है तो आप कमेंट में ज़रूर मेरे से पूछिए, अच्छा लगेगा। ये मेरा फर्स्ट ट्यूटोरियल है, आ, मैं नहीं जानती मैं आपको सही से एक्सप्लेन कर पा रही हूँ नहीं कर पा रही। एक उम्मीद है, एक होप है कि शायद आपको मेरी बात सही से समझ भी आ रही हो। और ये डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से जो ये पॉइंटेड वाला साइड होता है ना, उस जगह से, क्योंकि ईज़िली आप वहाँ पहुँच सकते हैं जहाँ आप आईब्रो पे पहुँचना चाहते हैं, नहीं तो आप पूरी आईब्रो को वाइट वाइट कर देंगे। इसीलिए मैं पॉइंटेड वाली साइड से इसे ब्लेंड कर रही हूँ और आप देखें इवनली ब्लेंड हो ब्लेंड हो चुका है। अब मैं इसे ओरिफ्लेम का मेरे पे कंप्रेस्ड पाउडर है, मैं उसकी हेल्प से ये फ्लफ़ी ब्रश ले लिया है मैंने, उसकी हेल्प से सेट कर दूँगी। और मैं अपने पूरे फेस को भी इसी पाउडर से सेट करूँगी। फेस सेट करना इसलिए ज़रूरी होता है, नहीं करेंगे ना तो वो फाइन लाइंस में पूरा भर जाएगा। अपनी आई मेकअप के लिए मिस गोल्ड का डबल ज़ीरो टू पैलेट ले रही हूँ और ये फ्लफ़ी ब्रश लिया है, ये मैंने अमेज़ोन से बाय किया था। पिंक शेड पिकअप करके फटाफट से, थोड़ा डार्क शेड है ये, और इसे मैं अपनी क्रीज लाइन पे अप्लाई कर रही हूँ। क्रीज लाइन मैं अपने स्टूडेंट को बता रही हूँ कि ये होती है जो आपकी आई पे ये शेप आती है, स्किन जो डबल डबल फील होती है उसे क्रीज लाइन कहते हैं। और एक बार में अपने ब्रश पे थोड़ा ही पाउडर लीजिए, अपनी आई के कॉर्नर पे ऐसे राउंड राउंड मोशन में मैं थोड़ा ज़्यादा प्रोडक्ट लाऊंगी और उसी को पूरी आई पे ब्लेंड करूँगी कुछ इस तरीके से। सेकंड आई पे भी मैं कुछ इसी तरीके से ब्लेंड कर रही हूँ और आप देख सकते हैं कि दोनों आई पे इवन ही मेकअप होगा। अपने ब्रश को ज़रूर टैप कर लीजिए। ये देखिए मैं आपको पैलेट दिखा रही हूँ और ये सबसे डार्क शेड जो पिंक वाला है मैंने वो लिया है। मैंने कोई ट्रांसफ़र शेड नहीं लगाया क्योंकि ऑलरेडी मैंने अपने पाउडर से उसे सील कर लिया था। इवनिंग में एक लाइट सा इफेक्ट चाहिए, कोई प्रॉपर eyemakeup करके कहीं हम नहीं जा रहे हैं, एक छोटी सी पार्टी है। और ये वेगा का फ्लैट ब्रश लिया है मैंने, इसकी हेल्प से मैं लाइटर शेड पिंक का लाइटर शेड, ये आप देख सकते हैं पिंक का लाइटर शेड मैंने अपनी आई के सेंटर पे ड्रैग करना है। ड्रैग यानी नीचे की तरफ कुछ इस तरीके से लगाना है। आप इसे ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से बाद में ब्लेंड कर लीजिए। अपनी आई को तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं हम, corner, middle and starting point जो आपकी आई का होता है उसे तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। बिल्कुल सेंटर पॉइंट पे कुछ इस तरीके से ड्रैग मोशन में मैं लाइट पिंक कलर लगा रही हूँ और इसमें थोड़ा सा शिमरी है। ये पाउडर बेस्ड नहीं है, cream based eye shadow palette है। ट्रैवल फ्रेंडली है, आप इसे कहीं पे भी आराम से लेके जा सकते हैं, पॉकेट में डाल सकते हैं, अपने वॉलेट में डाल सकते हैं, I mean ladies purse में डाल सकते हैं। और मैंने फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से इसे ब्लेंड कर लिया है। इस तरीके का इसके संग ये स्पंज आई शेडो के लिए आता है और ये मुझे इतना कन्वीनियंट नहीं लगता, इसलिए आज फ़िलहाल मैं पहली बार इसे यूज़ कर रही हूँ। और इससे मैं अपनी इनर आई को हाईलाइट कर रही हूँ बिल्कुल लाइट बेबी पिंक से। और ये इतना लाइट है कि ये जस्ट अ हाईलाइटर ही वर्क करेगा आपके फेस पे। इस पैलेट में मुझे सारे शेड्स अवेलेबल हैं, ग्रीन, ब्लू और इसमें हाइलाइटर भी है इस वाले आई शेडो में। नेक्स्ट मैं कलर क्वीन का आईलाइनर लगा रही हूँ। वैसे तो मैं जेल आईलाइनर प्रेफर करती हूँ, लेकिन म्यूज़िक फ्लावर का मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है। लेकिन ये वाले का मैं आपको रिव्यू दे रही हूँ, ये वाला भी बहुत अच्छा है। मैंने ये सेकंड टाइम यूज़ किया है, फर्स्ट टाइम मैंने यूज़ किया था तो मुझे इसके लिए अच्छा खासा कोकोनट ऑयल से मसाज करना पड़ा था। ये मैंने दोनों आईज़ पे इक्वल लगा लिया है, थोड़ा सा टील लगाया है। और मैं यहाँ अपने स्टूडेंट को बता रही हूँ कि किस तरीके से आई लैश को फोल्ड करते हैं, मस्कारा लगाते हैं या कुछ भी। ये मैंने लिया है ओशिया का मैग्नेटिक काजल, ये भी मैंने न्यू बाय किया है और अच्छा है, क्रीमी है, लॉन्ग लास्टिंग है, स्मच प्रूफ भी है। और ये मैं शायद थर्ड या फोर्थ टाइम लगा रही हूँ। इसे अपनी वाटर लाइन पे अच्छे से लगाएं, थोड़ा बोल्ड ही लगाएं तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि मेरी आइज़ पे बिल्कुल फाइन काजल वैसे भी अच्छा नहीं लगता और आजकल ट्रेंड चल रहा है काफ़ी बोल्ड और स्मोकी का, तो बोल्ड आई वाटर लाइन पे मैंने बोल्ड काजल लगाया है। और काफ़ी हद तक मेरा eyemakeup कंप्लीट हो चुका है। आपको कैसा लगे फ्रेंड्स ज़रूर बताएं। फर्स्ट ट्यूटोरियल है, सम, समझ पा रही हूँ नहीं समझा पा रही हूँ, कुछ समझ नहीं आ रहा है। और इसी आई शेडो पैलेट में से मैंने एक गोल्डन कलर लिया है, गोल्डन आई शेडो लिया है और उसी से मैं अपनी हाईलाइट कर रही हूँ आईब्रो को। ये मेरी आईब्रो बोन होती है फ्रेंड्स, जहाँ पे मैं हाईलाइटर लगा रही हूँ, इसे आईब्रो बोन कहते हैं।
गोल्डन शेड मैंने लिया है, हल्का सा सिर्फ एक हाईलाइट मिले इसीलिए ये वाला शेड लगाया जाता है। आपकी इन्हेंस हो जाती हैं आईब्रो और ज़्यादा। फिंगर की हेल्प से इसलिए लगा रही हूँ क्योंकि वो ब्रोज़ में थोड़ी सी लग जाती हैं तो ब्रोज़ भी शिमरी लगने लगती हैं। आपको कैसा लगे आप ज़रूर बताइए। ये मैं बार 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 बोल रही हूँ, आप मेरे लिपसिंग पे मत जाना फ्रेंड्स, क्योंकि मैं संग के संग अपने स्टूडेंट को भी समझा रही हूँ। ये मैंने डीलक्स किट लिया है, इसमें ब्रॉन्ज़र, ब्लश और कॉम्पैक्ट पाउडर तीनों हैं। यहाँ से मैं ये ब्रॉन्ज़र उठा रही हूँ, ये पाउडर है जिसे आप डार्क शेड भी कह सकते हैं। जैसे अगर कोई डार्क लेडी हुई या डार्क हुई लड़की तो वो एज अ पाउडर भी इसे यूज़ कर सकती है। और मैं इसी की हेल्प से कर रही हूँ, मैं क्रीम कॉन्टोरिंग नहीं कर रही हूँ, मैं पाउडर कॉन्टोरिंग कर रही हूँ, क्योंकि क्रीम कॉन्टोरिंग बहुत एक हार्श शार्प सा लुक देती है और वो नाइट में थोड़ी ज़्यादा या ब्राइडल्स पे थोड़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। हम एक छोटा सा पार्टी मेकअप कर रहे हैं, पिंक इवनिंग मेकअप है ये, और इसीलिए मैं ये वाला पाउडर ले रही हूँ। चाहती तो मैं क्रीम भी ले सकती थी बट वो बहुत हैवी लगता है। कुछ इस तरीके से अपने फेस पे कॉन्टोरिंग करते हैं। अगर आपको कॉन्टोरिंग सीखनी है फ्रेंड्स तो मुझे बताइएगा, मैं आपको क्रीम कॉन्टोरिंग से और अच्छे से एक वीडियो बना के बताऊंगी। फ़िलहाल जल्दी से जल्दी आप पाँच से दस मिनट में अपना जल्दी से जल्दी मेकअप कर सकते हैं। और अपनी ये जॉ लाइन को हाईलाइट कीजिए, जॉ लाइन को हाइड कीजिए, सॉरी हाइड कीजिए। इसी पाउडर से आप थोड़ा सा डार्क शेड लगाएंगे ना अपनी स्किन से तो ये दब जाएगा, जो आपका एक्स्ट्रा स्किन होता है ना वो दब जाएगा। कुछ इस तरीके से मैं अपनी डबल चिन भी हाइड करने को, जैसा कि आप देख सकते हैं मेरी डबल चिन दिख रही है। अब मैं यही पाउडर अपनी डबल चिन एरिया पे लगाऊंगी कुछ इस तरीके से, तो ये हाइड हो जाएगा, दबा दबा सा फील होगा। अब आप देख सकते हैं कि ये वाला फील नहीं हो रहा उतना। ये मैं अपने स्टूडेंट को यही बता रही हूँ कि कुछ इस तरीके से ये पाउडर लगा लो तो बहुत ज़्यादा फील नहीं होता कि आपकी डबल चिन भी है। और ये नेक के नीचे आ जाता है तो किसी को दिखता भी नहीं है सामने से। और ये अपने टेम्पल पे यानी फॉरहेड पे मैं कुछ इस तरीके से ये लगा रही हूँ बालों के आसपास। मेरा फोरहेड थोड़ा सा बड़ा हो गया जब से हेयर फॉल हुआ है तो आगे से थोड़ा सा बड़ा हो गया और वो मुझे अच्छा नहीं लगता, हल्के हल्के से बाल लगते हैं। ये मेरा पाउडर कॉन्टोरिंग पूरा हो चुका है। इसी पैलेट में से मैं अपनी वही पाउडर लेकर मैं अपनी नोज़ को भी कॉन्टोर करूँगी। ये आईज़ के पास से ब्रोज़ के नीचे से कुछ इस तरीके से अपनी नोज़ ब्रिज पे साइड्स में मैं लगाऊंगी। दोनों साइड लगाना है। आप अपनी नोज़ को जिस तरीके से चाहें उस तरीके से शेप दे सकते हैं। जिसकी नाक ज़्यादा चौड़ी होती है, फ़िलहाल मेरी बहुत ज़्यादा चौड़ी नहीं है लेकिन मैं अच्छे से उसे शेप देना चाहती थी। और जिसकी जैसी नोज़ होती है, अगर चौड़ी है तो आप उसे मेकअप की हेल्प से पतली भी कर सकते हैं, उसे एक ऐसा इल्यूजन दे सकते हैं कि वो पतली लगे।
फिंगर से मैं इसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। कुछ इस तरीके से आगे फ्रंट पे करें तो आपकी नोज़ कट जो होता है ना, एक पॉइंटेड नोज़ लगती है, शार्प बिल्कुल। और यहाँ साइड्स में मैं इसलिए कर रही हूँ कि थोड़ी सी जिन लेडीज़ की नाक फूली हुई होती है, ये चौड़ी होती है, वो इस तरीके से अपनी नोज़ को दबा सकते हैं। मेरे को ज़रूरत नहीं है, लेकिन फ़िलहाल आपको बताने के लिए मैं ये मेकअप कर रही हूँ। तो आपको बताने के लिए जो मुझे पॉसिबल लग रहा है इस वीडियो में, वो हर चीज़ डालने की कोशिश कर रही हूँ। आपको ये वीडियो जैसा लगे फ्रेंड्स बताना ज़रूर, कुछ गलती आपको लगे, कुछ समझ ना आए तो ज़रूर बताना। नेक्स्ट इसी पैलेट में से मैं अपना ब्लशर ले रही हूँ। ये पीच पिंक ब्लशर है और मेरी स्किन टोन से बहुत अच्छा मैच होता है। मैं एक फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से इसे ले रही हूँ, अपने चीक बोन्स पे लगा रही हूँ। हमारे चीक्स को भी तीन पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, हाइलाइटर पॉइंट, ब्लश पॉइंट और कॉन्टोरिंग पॉइंट। तो ये ब्लश पॉइंट यहाँ पे होता है जहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ आप वीडियो में। और आप चाहें तो ब्रश की हेल्प से भी लगा सकते हैं, मैं ये ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से भी आपको लगा के दिखा रही हूँ। लाइट सा कर रही हूँ बिल्कुल डैप डैप मोशन में। डैप डैप मोशन में मैं इसलिए कर रही हूँ ताकि मेरी पाउडर कॉन्टोरिंग और ब्लश दोनों अच्छे से आपस में मर्ज हो जाएं। अगर वो अलग-अलग दिखेंगे तो हार्श फील होगा और वो नेचुरल मेकअप नहीं लगेगा। इतना लाइट करना है इवनिंग में कि आपको एक अच्छा सा सिर्फ ब्लशी फेस दिखे। अगर आप थोड़ा सा ज़्यादा कर लेंगे ना तो वो दिन की रोशनी में थोड़ा ज़्यादा दिखने भी दिखता है और वो सामने वाले को अच्छा नहीं लगता, खुद को भी इनफैक्ट एम्बेरसिंग फील हो जाता है। तो थोड़ा सा मैंने अपनी नाक पे लगाया, जैसा कि आप देख रहे हैं कितना लाइट मैंने ये मेकअप किया है। आप अपनी अकॉर्डिंग कर सकते हैं जैसा आपको करना है। और यहाँ पे मैं अपनी अपनी फ्रेंड कह रही हूँ, अपनी स्टूडेंट को बता रही हूँ कि कुछ इस तरीके से पाउडर कॉन्टोरिंग आप ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से भी कर सकते हैं। ये देखिए, ये मेरा हो चुका है। अब मैं इसे अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। चिन पे भी मैं ब्लशर लगा रही हूँ इस वक्त, हल्का सा ब्लशर नोज़ पे और चिन पे मैंने लगाया था। इसके बाद मैं अपना एक हाइलाइटर ले रही हूँ और क्यूबिक बो, इसे लिप्स के ऊपर जो आपका ये पॉइंट होता है इसे क्यूबिक बो कहा, कहा जाता है। इसके ऊपर फिंगर की हेल्प से मैं लगा रही हूँ, ब्रश की हेल्प से भी लगा सकते हैं, फिंगर से अच्छे से ब्लेंड भी हो जाएगा। और नोज़ के ब्रिज पॉइंट पे लगा रही हूँ और थोड़ा सा मुझे आईब्रो पे कम लग रहा था, आईब्रो पॉइंट हाईलाइट करने के लिए मैंने और लगाया है थोड़ा सा। और उसे समझा रही हूँ कि इस पैलेट का काम अब ख़त्म हो चुका है। इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ ये लिविन की लिप लाइनर ले रही हूँ, इसका शेड है मेरा L thirty four raspberry red और इससे मैं अपनी लिप को लाइन कर लूँगी। अगर आप बिगनर्स हैं तो अपनी लिप को अच्छे से लाइन करके ही लिपस्टिक लगाएं, अदरवाइज़ वो या तो फैलने का डर होता है, स्मज होने का डर होता है, या फिर वो सही से लिप्स की शेप नहीं आती। अगर आप प्रॉपर लिप्स की शेप चाहते हैं तो फर्स्ट अपने लिप्स को अच्छे से लाइन कर लीजिए। और ये वाला शेड मेरी ड्रेस के संग बहुत अच्छा जा रहा है और मेरी लिपस्टिक का शेड भी इससे मिलता जुलता है। आप अपनी लिपस्टिक के शेड से मिलता जुलता लगाएंगे तो आपके लिप्स नेचुरल लगेंगे, ऐसा नहीं लगेगा आपने पहले लाइन किया है। और यहाँ पे मैं कलर्स क्वीन की ये रशियन रेड लिपस्टिक ले रही हूँ, इसके संग ये टू इन वन लिपस्टिक है। लिपस्टिक मैंने लगा ली है, ये मैट लिपस्टिक है लिक्विड वाली, ये अप्लाई कर रही हूँ, दोनों लगाई हैं मैंने। और ये ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं ये वाला एरिया, मुझे पसीना आ रहा था, ये वाला एरिया मैंने थोड़ा डैप कर लिया है। नेक्स्ट मैं ये एम एन एन का कर्लर मस्कारा ले रही हूँ और कर्लर मस्कारा बहुत अच्छा है, स्मच प्रूफ है, वाटर प्रूफ है और अच्छे से आपकी आईलैशेस को कर्ल कर देता है। आप कोई भी ले सकते हैं, मेबलिन का कोलोसल का लाइनर भी और मस्कारा भी, दोनों ही बहुत अच्छे हैं। मुझे उसका मस्कारा भी अच्छा लगा और आप देख सकते हैं मेरी आई आईलैशेस कितनी डिफाइन दिख रही हैं, कितनी सही वाली फीलिंग आ रही है, फुल फुल फीलिंग आ रही है। और मैं कोई फेक आई लैशेज़ नहीं लगा रही हूँ क्योंकि फिर वो बहुत ज़्यादा हैवी हैवी सा फील देता है आपकी आइज़ को, ब्राइडल वाला फील देता है और कोई ब्राइडल मेकअप तो है है नहीं। एक इवनिंग मेकअप के लिए ये वाला लाई मस्कारा बहुत
बेस्ट है। और सेटिंग स्प्रे के लिए मैं मिस्ट एंड मिक्स ले रही हूँ मियॉन का, और कुछ चार से पाँच स्प्रे मैं अपने फेस पे करूँगी और इसे सेट होने के लिए छोड़ दूँगी। And then done friends, and that's my final look friends. Comment करके ज़रूर बताइए आपको कैसा लगा मेरा ये makeup look, pink evening makeup look. और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। कमेंट करके बताइए आपको मेरा मेकअप लुक कैसा लगा। तब तक के लिए गुड बाय।